असलाम आरेकूम, इस अरीड and welcome to my channel जाहारे आप सब का, I hope आप सब बेको ठीक होगे इस channel में आपको रोज रोज नहीं नहीं creative videos देखनों को मिलेंगी जैसे के painting, sketching, crafting and a lot of other things So, आज मैं अपने ही spec box पे printing करने वाली हूँ आज में minimalistic art try करने जा रही हूँ So, दिखते हमों कैसा बनता है But, don't forget to like, share and subscribe to my YouTube channel So, let's start the video So, ये रहा मेरा spec box और आज मैं इसे spec box पे printing करने वाली हूँ सबसे पहले, मैं white color को use करूँगी और यहाँ मैं acrylic paints उस कर रही हूँ White acrylic paints के help से मैं इसकी base को cover करूँगी मैं white color को as a base use कर रही हूँ क्योंकि इसकी surface है उसको pay color करने से पहले एक base की जरूरत है So, इसलिए मैं यहाँ पे white color use कर रही हूँ अगर आप नहीं चाहते हैं step करना तो आप इसको skip कर सकते हैं आप direct color apply कीजिए जो भी आपको करना है लेकिन यहाँ पे एक base में apply कर रही हूँ अगर आपको पास जैसो है तो आप उसका abuse कर सकते हैं लेकिन अगर आपको पास जैसो नहीं है तो आप white color को as a base use कीजिए अब यहाँ पे जो मेरा specs box का material है वो plastic है तो इसलिए यहाँ पे यह एक दफा में पूरी surface को cover नहीं करेगा तो इसलिए मैंने white color को तीन दफा पूरे अच्छे से coat किया है जिसके वजह से कोई भी जगा खाली नहीं बची अब मैं white और pink color को mix करूंगी और इससे एक light shade of pink बनाऊंगी यहाँ भी मैंने white color को जादा लिया है उसकी quantity को जादा लिया है और pink color की quantity को जादा लिया है इसको भी मैं white color के उपर as a background color यूज़ करूंगी और अच्छे से coat कर तूंगी अब यहाँ भी मैंने pink color इसकी दो coat लगाई है और यहाँ पर अभी मैं main color skin के तरफ आऊंगी सबसे पहले मैं यूज़ करूंगी white, pink, yellow and orange इन सारे colors को इन चार colors को mix करके एक अच्छा सा प्यारा सा brownish skin tone color बनेगा इसको मैं apply करना start करूंगी अभी आपकी मरसी है कि आप 2 colors यूज़ करें 3 करें, 4 करें और आप कोई भी design चूज़ कर सकते हैं कोई भी pattern चूज़ कर सकते हैं मैं यहाँ पर definite shapes यूज़ कर रही हूँ लेकिन अगर आप चाहो तो आप definite shapes के साथ अपने painting को complete कर सकते हो और आप अपनी मरसी की color combination भी try कर सकते हो तस आपको दिहार लखना है कि आपको और आप अच्छे से paint करो और वहां पर कोई भी जगा खाली ना रहने पाए अब यहाँ पर जैसे कि मैंने इतनी सारी coat supply करती हैं तो मुझे main colors को सिर्फ एक की दफ़ा coat करना है और अब मैं यहाँ पर second color को यूज़ करूंगी उसके लिए मैंने white और brown color लिया है इसके रसे में white shade of brown यूज़ करोंगी मिक्स कर लोंगी अगर आप चाहो तो इसको की और पी paint कर सकते हो लाइक आप इस color को मिट इस box के मिट पे paint कर लो या आप वापस जो भी चीज़ है पीच है या कोई और चीज़ जिस पेंट कर लो आप उसकी position change कर सकते हो लेकिन अगर आप चाहो तो आप इसके बीच पे कोई drying भी मिला सकते हो अब यहां पे मैं four color combination green का यूज़ करूंगी जिसके लिए मैं white, pink, yellow, orange और blue color इन पांचो color को mix करूंगी और एक बहुत प्यारा unique green का shade प्यार हो जाएगा अब मैं इसको blue sorry brown और yellow color जो skin tone में yellow color बना था उसके mid में लगाऊंगी और सिर्फ मैं उपर ही नहीं लगा रही बलके मैं sides की जगव को भी cover कर रही हूं तांकि यह box बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगे और ऐसा नहीं लगे कि आपने बिल्ट प्रंट साइड पे ही color किया है और sides की साथ जगों को छोड़ दिया है अब मैं जो mid mana area है उसको flower से cover कर रही हूं अब यह आपकी choice है आप डिपेंट करता है कि आप इस पे color करो कोई भी कोई डिजाइन बनाओ या ना बनाओ और ज़री नहीं कि आप flower बिनाओ अब कोई भी और चीज़ बना सकते हो आप कोई face की painting कर सकते हो या कोई भी और चीज़ लेकिन यहाँ में फ्रार के साथ जाओंगी और मैंने फ्रार यहाँ पेंट किया है और यहाँ में black marker का में यूज़ कर रही हूँ और अगर इसका थोड़ा light shade रखना चाहते हो तो आप black pen भी यूज़ कर सकते हो और इसकी इलावा आप shading भी यूज़ कर सकते हो अच्छे से पूल की पत्यों को बनाने के बाद हम इसकी स्टेम की तरफ आऊंगी और इसकी स्टेम पे में हलका हलका black marker ही को जो black marker color में यूज़ कर रही हूँ उससे को shade भी करूंगी तांकि वो थोड़ा मज़ीद अच्छा लगे दिखने में इसके साथ में आप यहाँ भी अच्छे करेंगे तांकि चोटी चोटी बातों से बहुत प्यारी ट्राइंग बना रहे हो तो इन चोटी चोटी बातों का देहां रगते हुए हम सारी अपनी पेंटी कंप्लीट करेंगे यह रहा फाइनल लोग और मुझे तो यह बहुत अच्छा लगा आप जरूर इसको अधिक श्यारी ट्राइन अपनी ट्राइए अपनी पहम हैँ जांके ध्युपके के पाइजब है एक अरह के कुछा आई हम और आपको भी परसंद होगा अगर आपको प्रसंद आया है नहीं ग receptors सब्सक्राऔर परसंद भी दिकसे के बिसी परसंद है और ब्हुन चाहिए आप मैं यू वीडियो और अभुछ सारा किये मिलते ही नेक्स वीडियो में और अपनी जोह में मुझे याद रिखिये अलाहाफेड